इर्मयाह भुष्वक्ता की पुस्तक अध्याय तैतालिस जब इर्मयाह उनके परमिश्वर यहवा के सब वचन कह चुका, जिनके कहने के लिए उसने उसको उन सब लोगों के पास भेजा था, तब योशायाह के पुत्र अजर्याह और कारिह के पुत्र योहनान और सब अभिमानी पुरुषों ने इर्मयाह से कहा, तू जूट बोलता है, हमारे परमिश्वर, यहवा ने तुझे यह कहने के लिए नहीं भेजा, कि मिस्र में रहने के लिए मत जाओ, परन्तु नेरियाह का पुत्र बारुक तुझको हमारे विरुद्ध उसकाता है, कि हम कस्कियों के हाथ में पड़े और वे हमको मार डाले, वा बंधुवा करके बाबुल को ले जाए, सो कारिह का पुत्र योहनान और दलों के सब प्रधानों और सब लोगों ने यहवा की यह आग्या न मानी कि वे यहुदा के देश में ही रहे, और कारिह का पुत्र योहनान और दलों के और सब प्रधान उन यहुदियों को जो अन्ने जातियों के बीच तीतर बीतर हो गए थे और उनमें से लवट कर यहुदा देश में रहने लगे थे, वे उनको ले गए, पुरुष, स्त्री, बालबच्चे, राजकुमारिया और जितने प्राणियों को जल्लादों के प्रधान, नबुजर्दान ने गदल्यह को जो अहिकाम का पुत्र और शापान का पोता था, सब दिया था, उनको और इर्मयह भहुशवक्ता और नेरियह के पुत्र बारुक क भे वे ले गए, और यहवा की आग्या नमान कर वे मिस्रदेश में तहपनेस नगर तक आपोचे, तब यहवा का यहवचन तहपनेस में इर्मयह के पास महुशा, अपने हाथ से बड़े पत्थर ले, और यहुदी पुरुशों के सामने उस पर इट के चबुत्रे में जो त अपनेस में फिरोन के भहोन के द्वार के पास है, चुना फेर के चिपा दे, और उन पुरुशों से कहां कि परमेश्वर, इस्रायल का परमेश्वर सेनाओं का यहवा यो कहता है, देखो, मैं बाबुल के राजा अपने सेवक नवुखद्नेसर को बुलवा भेजूंगा, और वह अपना सिहासन इन पत्थरों से उपर जो मैंने चिपा रखे है, रखेंगा, और अपना छट्र इनके उपर तनवाएगा, वह आके मिसर देश को मारेगा, तब जो मारने वाले हो, वे मृत्यू के वश में, जो बंधुए होने वाले हो, वे बंधुआई में, और जो तलवार के लिए है, वे तलवार के वश में कर दिये जाएंगे. मैं मिस्र के देवालयो में आग लगाँआ और वह उन्हें ठुकवा देगा और बंधुवाए में ले जाएगा और जैसा कोई चरवाहा अपना वस्त्र ओड़ता है वैसा ही वह मिस्र देश को समेट लेगा और तब बेखट के चला जाएगा वह मिस्र देश के सुर्य गुरुह के खंबो को तुड़वा डालेगा और मिस्र के देवालय को आग लगा कर फुक्वा देगा